नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे धर्मकॉल के बारे में कि धर्मकॉल को कैसे और किस चीज से पनाया जाता है तो इस वीडियो में तक बने रहें और वीडियो पसंद आते वीडियो को लाइक और शेयर जरू करें जैसा कि हम जानती है कि आज काम वैं किया जाता है कहांज की चीज़ों या फिर किसी यßा चीज को रखने के लिए इसका और आजकल तो चीजों को धंडा रखने के इसका काफी इस्तेमाल किया जा रहा है क्योंकि ये गर्मी को अपने अंदर एंटार नहीं करने देता है और आप चाहे कितना भी से धूप में रखते हैं ये गर्म नहीं होता है तो इस तो थर्मकॉल का वाग्यानिक नाम की होता है लेकिन ये वजन में काफी हलका और कमजोर होता है जबकि ये कमजोर ये टूटे बाली चीज़ों को स्रक्षित रखने में काफी काम आता है और ये धर्मकॉल एतना ज़्यादा हलका इस वजह से होता है क्योंकि इसमें करीब 90% हावा भरी होती है लेकिन अब सवा यानि कि जैसे यह स्टीम यानि की भाब के संपक में आता है तो इसका पाउडर चोटे-चोटे दानों में बदल जाता है और कुछ इस तरह सही बड़े स्किल पर इस तेरिन को भाब के संपक में लाकर लाको करूर की संख्या में थार कर दिया जाते हैं और फिर इन चोट चोटे दानों को इस्टीम चेंबर में भेज दिया जाता है और करीब 2.0 Celsius वालेट ने गर्म किया जाता है जैसे कि इनमें गैस बाट जाये और बड़े हो जाए और फिर इन दानों को बड़े-बड़े packets में भरका रख लिया जाता है और जब भी हमें जिसकी सी डिजाइन, शेप या साइस की थर्मकॉल की शीट बनानी होती है, तो इन पैकेट्स में रखे थर्मकॉल के दानों को एक मोल्डिंग मशीन में डाल दिया जाता है, और यह मोल्डिंग मशीन चारा तरप से बंद होती है, और करीब 5-15 मिनिट तक इ एक फिक्स प्रेशर के साथ मोल्ड में इन डारों से थर्मकॉल की इक मोडि शीट तैयार कर ली जाती है, एक फिक्स ब्रेशर पर गर्म करने और प्रेशर की वज़े से ये तने चार armory की बंद होनी की वज़े से ये इतने जाटा भी नहीं फ्याल पाते है और प्रेशर की वज़े से ये दाने एक दूसरे से चिपक जाते हैं और जिससे थर्मकॉल की एक मौटी शीट बन कर तयार हो जाती है और शायद आपको जानकर हरानी हो कि थर्मकॉल की एक शीट का वज़न 20 किलोग्राम से 200 किलोग्राम तक भी हो सकता है और फिर इस मौटी शीट में से जरूत के अनुसर या मार्केट से चोडर मिला हो उसके हसाब से एक कटिंग मशीन की जरिये चोटी-चोटी शीट है या जो शेप हमाच चाहिए होता है उससे हसाब से शीट काट ली जाती है तो दोस्तों कुछ इस तरह से फैक्ट्रीज में स्टारीन मॉनुमर और भापका अस्तिमाल करके धर्मकॉल बनाया जाता है वैसे आपने से कौन-कौन पहले से जबारे में जानता था कॉमेंट करके इस जरूबता है और आगे आपके इस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं ये भी जरूबता है तो दोस्तों आज के लिए बस अतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में जाहिंचे भारत वंदे मात्रव